नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में असंगठित क्षेत्र के 62 लाख श्रमिक पंजीकृत। देश भर में पूर्वी और उत्तर भारत में श्रमिकों की संख्या सबसे अधिक है। बता दें अब तक 13,96,58,537 श्रमिकों ने पोर्टल पर निबंधन कराया है। इसमें सबसे अधिक 3,54,35,547 श्रमिकों का निबंधन कर यूपी पहले स्थान पर है। वहीं बंगाल दूसरे, बिहार तीसरे, उड़ीसा चौथे और झारखंड पांचवें स्थान पर है। बता दें अब तक कराए गए निबंधनों में सबसे अधिक रांची जिले में 4,59,281 श्रमिकों ने निबंधन कराया है। वहीं सबसे कम खूंटी जिले में 83,247 श्रमिकों ने निबंधन कराया। सिमडेगा में भी 95,784 श्रमिकों ने निबंधन कराया है। मौसम विभाग ने कहा है कि दोपहर में धूप के कारण लोग थोड़ी राहत महसूस करेंगे, लेकिन सुबह और शाम में तापमान कम होने के कारण कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा। अगले 3 दिनों के बाद झारखंड में शीतलहर के दूसरे दौर की शुरुआत होगी। बता दें मौसम विभाग का मानना है कि 27 दिसंबर यानी सोमवार को झारखंड में बादल छाए रहेंगे। वहीं इसके बाद 28 दिसंबर, 29 दिसंबर और 30 दिसंबर 2021 को राज्य के कई जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। झारखंड में बेरोजगारी भत्ता के लिए 6 लाख आवेदन। झारखंड में बेरोजगारों के नाम पर राजनीति का खेल जारी है। बता दें राज्य के 24 जिलों के 43 नियोजनालय के आंकड़ों पर गौर करें तो इस वक्त 5,60,722 बेरोजगार नौजवानों के आवेदन लंबित हैं। यानी hemant Soren सरकार की घोषणा के मुताबिक बेरोजगारी भत्ता के हकदारों की संख्या 5,60,000 के पार चली गई है, जबकि श्रम नियोजन विभाग ने बेरोजगारी भत्ता के मामले में चुप्पी साध ली है। बता दें झारखंड में समय के साथ बेरोजगार नौजवानों की फौज बढ़ती ही चली जा रही है। राज्य में hemant Soren सरकार के गठन के बाद से आवेदनों की संख्या में जबरदस्त इजाफा हुआ है। दरअसल hemant Soren सरकार के द्वारा रोजगार नहीं दे पाने की स्थिति में बेरोजगारी भत्ता देने की घोषणा का ये असर है। झारखंड में हर दिन मिलने लगे 52 नए मरीज। झारखंड के 2 जिलों में कोरोना के एक्टिव केस 100 से अधिक हो गए हैं। इनमें रांची और कोडरमा शामिल हैं। बता दें रांची में जहां एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 125 हो गई है, वहीं कोडरमा में भी आंकड़ा 105 पहुंच गया है। राज्य में पिछले 4 दिनों में 208 नए संक्रमित की पहचान हुई है। इस दौरान प्रत्येक दिन औसतन 52 नए मरीज मिले। बता दें एक्टिव केस की बात करें तो राज्यों में 18 दिसंबर को एक्टिव केस की संख्या 139 थी, जो बढ़कर अब 316 हो गई है।
ओमिक्रोन से निपटने की तैयारियां देखने झारखंड आएगी केंद्रीय टीम। झारखंड में टीकाकरण की गति को रफ्तार देने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश पर केंद्र की 4 सदस्यीय टीम सोमवार को रांची पहुंच रही है। बता दें, यह टीम यहां 5 दिनों तक रहकर कोरोना टीकाकरण की प्रगति की समीक्षा करेगी तथा इसमें तेजी लाने को लेकर राज्य सरकार के पदाधिकारियों का आवश्यक सुझाव देगी। यह टीम ओमिक्रोन से निपटने को लेकर तैयारियों की भी समीक्षा कर केंद्र को रिपोर्ट सौंपेगी। इसे लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आपदा प्रबंधन यूनिट के उप महानिदेशक का पत्र राज्य सरकार को मिल गया है। बता दें, राज्य में केंद्रीय टीम आने की मुख्य वजह झारखंड में कोरोना टीकाकरण की रफ्तार कम होना है, इसलिए टीम की समीक्षा का मुख्य फोकस टीकाकरण ही होगा। लोहरदगा में साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन। साइंस फॉर सोसाइटी लोहरदगा इकाई की ओर से 27, 28 और 29 दिसंबर 2021 को साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा। यह जानकारी सोसाइटी के अध्यक्ष डॉक्टर गणेश प्रसाद ने दी है। उन्होंने बताया कि झारखंड में पहली बार साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन होने जा रहा है। बता दें, साइंस फॉर सोसाइटी लोहरदगा इकाई के अध्यक्ष ने कहा कि आयोजन की जिम्मेवारी साइंस फॉर सोसाइटी लोहरदगा को दी गई है। सोसाइटी के लिए यह गौरव की बात है। यह आयोजन से समाज को वैज्ञानिक नजरिया विकसित करने में मदद मिलेगी। 3 दिनों तक इसमें साइंस आधारित फिल्में दिखाई जाएगी। मॉब लिंचिंग बिल को लेकर सीएम हेमंत का मोदी सरकार पर निशाना। झारखंड सरकार ने विधानसभा के शीतकालीन सत्र में मॉब लिंचिंग विधेयक को पारित किया है। बता दें, विपक्ष के बहिष्कार और आंशिक संशोधन के बाद राज्य सरकार ने इस बिल को सदन से पारित कराया। इस पर सीएम हेमंत ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार मॉब लिंचिंग बिल को प्राथमिकता में रखकर इसे संसद से पारित कराते, लेकिन उनकी प्राथमिकता में सिर्फ और सिर्फ लोगों के बीच भेदभाव पैदा करना है। सीएम hemant Soren ने कहा कि मॉब लिंचिंग बिल जरूरी है। इसी को ध्यान में झारखंड सरकार ने विधानसभा के शीतकालीन सत्र में इस विधेयक को पारित किया है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इसके प्राथमिकता में रखकर इसे पारित कराया, केंद्र सरकार को इस बिल को लाना चाहिए था। 55,000 आयोग लाभुकों ने सरेंडर किया राशन कार्ड। राज्य में अब तक अंत्योदय राशन का लाभ उठा रहे 55,307 आयोग लाभुकों ने राशन कार्ड सरेंडर कर दिया है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2020-21 में 43,267 और 21-22 में 12,040 आयोग लाभुकों ने राशन कार्ड सरेंडर किया है। खाद्य आपूर्ति विभाग ने 3 नवंबर से 30 नवंबर तक आयोग लाभुकों को राशन सरेंडर का मौका दिया था। इसे लेकर विभाग ने आदेश भी जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि अगर जांच में पाया गया कि कोई आयोग व्यक्ति अंत्योदय राशन उठा रहा है तो उस पर प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी।
उसकी ओर से लिए गए राशन की वसूली भी ब्याज के साथ होगी। बता दें, विभाग लगभग 50,000 वैसे राशन कार्डधारियों का कार्ड रद्द करने की तैयारी कर रहा है जिन्होंने पिछले माह या इससे अधिक समय से राशन नहीं उठाया है। वर्ष 2021 में 29 नक्सली गिरफ्तार। वर्ष 2021 में झारखंड पुलिस का मुख्य फोकस नक्सलियों और उग्रवादियों पर रहा। बता दें, यही वजह रही कि नक्सल फ्रंट पर बड़ी सफलता मिली है। माओवादी पोलित ब्यूरो सदस्य और थिंक टैंक के नाम से चर्चित 1 करोड़ के इनामी प्रशांत बोस सहित 29 नक्सली और उग्रवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इनमें मुख्य रूप से एक माओवादी पोलित ब्यूरो सदस्य, एक सेंट्रल कमेटी सदस्य, एक सैक मेंबर, एक रीजनल कमांडर, 7 सब जोनल कमांडर और 18 एरिया कमांडर शामिल हैं। जबकि टीएसपीसी का रीजनल कमांडर और 15 लाख के इनामी मुकेश गांजू उर्फ मुनेश्वर गांजू और माओवादी जोनल कमांडर और 10 लाख के इनामी जीवन कुंडला सहित 10 नक्सलियों और उग्रवादियों ने सरेंडर किया। जबकि 15 लाख के इनामी माओवादी जोनल कमांडर बुधेश्वर उरांव और 10 लाख के इनामी पीएलएफआई जोनल कमांडर शनिचर सुरीन सहित कुल 6 नक्सली और उग्रवादियों को पुलिस ने मुठभेड़ में मार गिराया। झारखंड में कोरोना के 58 नए केस मिले हैं, जबकि 15 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 319 है। भारत में 6,987 नए केस मिले हैं, जबकि 7,091 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या 77,632 है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची 93, पूर्वी सिंहभूम 39, हजारीबाग 4, बोकारो 7, धनबाद 36, रामगढ़ 9, पश्चिमी सिंहभूम 4, कोडरमा 101, पलामू 0, देवघर 4, गुमला 13, गिरिडीह 0, लातेहार 4, खूंटी 4, सरायकेला खरसावां 2, सिमडेगा 4, गढ़वा 4, लोहरदगा 9, चतरा 4, गोड्डा 1, जामताड़ा 4, साहिबगंज 1, दुमका 3, पाकुड़ में 4 मरीज एक्टिव हैं। झारखंड की 19 कोयला खदानें होगी नीलाम। भारत सरकार के निर्देश के बाद अब 99 कोयला खदानों की नीलामी होगी। सबसे अधिक उड़ीसा की 23 कोयला खदानों को नीलामी के लिए सूचीबद्ध किया गया है। झारखंड की 19 खदानों की नीलामी होगी। कोयला मंत्रालय ने इसकी सूची जारी की है। इसमें झारखंड के अधिकांश खदानों से बहुत कोयले की निकासी की गई है। बता दें, coal mines special provision act के तहत 35 खदानों की नीलामी होगी। वहीं शेष खदानों की नीलामी mines and mineral development act के तहत होगी। 20 खदान छत्तीसगढ़, 18 मध्य प्रदेश और 9 महाराष्ट्र के साथ साथ पश्चिम बंगाल की 4, तेलंगाना की 3, आंध्र प्रदेश की 2 और बिहार की 1 कोयला खदान नीलाम में शामिल होगी।
स्कूलों में नहीं होगी तीसरी से सातवीं क्लास की कॉपियां की जांच। राज्य के सरकारी विद्यालयों में कक्षा 1 से 7 तक की परीक्षा JCERT की देखरेख में होगी। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पत्र जारी किया है। इसमें कहा गया है कि कक्षा 1 से 7 तक की परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र JCERT तैयार करेगा। कक्षा 3 से 7 तक अर्धवार्षिक व वार्षिक परीक्षा अलग अलग पैटर्न पर होंगे। अर्धवार्षिक परीक्षा में सभी प्रश्न बहुविकल्पी होंगे और वार्षिक परीक्षा लिखित होगी। बता दें, कक्षा 1 व 2 के विद्यार्थियों का मूल्यांकन मौखिक होगा। प्रश्न पत्र का प्रिंटिंग निर्देश के अनुरूप DAC कार्यालय करेगा। कक्षा 3 से 7 तक के विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर नहीं होगा। बता दें, उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन संकुल स्तर पर होगा। उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन अपने संकुल के शिक्षक नहीं करेंगे। खतरे में दानरो नदी का अस्तित्व। गढ़वा शहर के बीच से गुजरी दानरो नदी का अस्तित्व खतरे में आ गया है। बता दें, नगर परिषद गढ़वा की ओर से लगातार दानरो नदी में शहर का कचरा डालने की वजह से इसका पाट लगातार कम हो रहा है। नगर परिषद की ओर से अब तक हजारों ट्रैक्टर कचरा नदी में डाला जा चुका है। इस डाले गए कचरे से नगर परिषद नदी की गहराई को भरकर उसे समतल कर रही है। बता दें, नदी में एक तरफ से नगर परिषद कचरा डालकर उसे समतल कर रही है, वहीं दूसरी तरफ उस पर गुमटी, झोपड़ी आदि लगाकर लोग द्वारा अतिक्रमण भी किया जा रहा है। लातेहार में लकड़बग्घे की मौत, FIR दर्ज। झारखंड के लातेहार जिले के महुआ टांड़ वन प्रक्षेत्र अंतर्गत चुटिया PF में चुटिया और पहाड़ कापू गांव के बीच सड़क पर रविवार सुबह एक लकड़बग्घा मृत पाया गया। इसकी सूचना आसपास के ग्रामीणों द्वारा महुआ टांड़ वन विभाग कार्यालय को दी गई। इसके बाद लकड़बग्घे को वनरक्षियों द्वारा वन कार्यालय लाकर दफनाया गया। बता दें, वन विभाग के पदाधिकारियों की माने तो इस मामले में FIR दर्ज कर ली गई है। छानबीन के बाद इस मामले में विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। नक्सली अनल दा के बॉडीगार्ड प्रकाश गोप किया सरेंडर। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के हार्डकोर नक्सली अनंत दा उर्फ रमेश मांझी दस्ता के सदस्य सह अनल दा के बॉडीगार्ड प्रकाश गोप 22 वर्षीय ने झारखंड के सरायकेला खरसावां पुलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया। बता दें, नक्सली प्रकाश को आत्मसमर्पण नीति नई दिशा के तहत सरकारी सुविधाएं मिलेंगी। SP आनंद प्रकाश ने बताया कि पुलिस की लगातार बढ़ती दबिश व संगठन के आंतरिक शोषण से नक्सली प्रकाश गोप ने आत्मसमर्पण किया है।
गिरिडीह में सीओ पर जानलेवा हमला। झारखंड के गिरिडीह जिले में कोरोना टीकाकरण महाअभियान को लेकर ग्रामीणों को जागरूक करने महुआर गए बेगा बांध के सीओ कृष्ण कुमार मरांडी पर रामचंद्र ठाकुर व उनके परिजनों ने जानलेवा हमला कर दिया। बता दें, लाठी डंडे और रॉड से अंचलाधिकारी के ऊपर ताबड़तोड़ प्रहार कर उन्हें घायल कर दिया गया। हमलावरों के तेवर देख सीओ के साथ मौजूद एएनएम सेविका व साहिया के होश उड़ गए। इधर मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी को सहयोग करने वालों को थाने ले आई है। थाना प्रभारी कमलेश पासवान का कहना है कि जल्द ही हमलावर को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। गुमला में 47 दिनों में 19 लोगों ने की सुसाइड। झारखंड के गुमला जिले में 47 दिनों में 19 लोगों ने आत्महत्या की है। इसमें सबसे अधिक आत्महत्या करने वाले में युवक हैं। बता दें, अधिकतर युवाओं ने मानसिक तनाव के कारण आत्महत्या की। 3 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर तक 19 लोगों ने अपनी जान दी है। इसमें 13 युवा शामिल हैं, वहीं 6 अधेड़ व वृद्ध हैं। आत्महत्या करने वालों में पालकोट में 6, बिशुनपुर में 2, गुमला में 2, रायडीह में 2, घाघरा में 2, डुमरी में 2 व बसिया प्रखंड में 1 व्यक्ति शामिल है। बता दें, इन सभी मामलों में आत्महत्या का मुख्य कारण घरेलू विवाद है। बिहार के गया से कोलकाता जा रही बस झारखंड में पलटी, यात्री घायल। झारखंड के गिरिडीह जिले के निमिया घाट थाना क्षेत्र के गलागी मोड़ के पास रविवार सुबह गया से कोलकाता जा रही महारानी बस अनियंत्रित होकर NH 2 पर पलट गई। इसमें कई यात्री घायल हैं। इन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें, घायल यात्री गया के बताए जा रहे हैं। इस हादसे में किसी की मौत की खबर नहीं है। बता दें, ये घटना लगभग 5:15 सुबह की बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार हादसे के बाद बस का ड्राइवर व खलासी फरार है। केजी से लेकर पीजी तक होगी जनजातीय क्षेत्रीय भाषाओं की पढ़ाई। जनजातीय समाज का विकास उसकी विशिष्ट पहचान और परंपराओं को ध्यान में रखते हुए किया जाना चाहिए। यह बातें मुख्यमंत्री hemant Soren ने रविवार को संताल इंजीनियर्स वेलफेयर एसोसिएशन के 30वें दीक्षांत समारोह सह वार्षिक आम सभा के दौरान कही। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान युग विज्ञान और तकनीक का है, इसमें नित नए बदलाव हो रहे हैं। दुनिया इन परिवर्तनों के जरिए तेजी से आगे बढ़ रही है, लेकिन जनजातीय समाज पर इसका कितना प्रभाव पड़ रहा है, इसका मूल्यांकन जरूरी है। बदलावों का जनजातीय समाज पर सकारात्मक असर हो और बदलाव उनके अस्तित्व के लिए खतरा नहीं बने, इस पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है।
Hemant Soren की सरकार के खिलाफ भाजपा की चार्जशीट। प्रदेश भाजपा ने झारखंड सरकार के 2 साल के कार्यकाल पर आरोप पत्र जारी किया है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राज्य सरकार पर निशाना साधा और सरकार के 2 साल जनता बेहाल का नारा दिया। बता दें, दोनों नेताओं ने दावा किया कानून व्यवस्था और विकास कार्यों के मोर्चे पर राज्य सरकार नाकाम है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि 2 सालों में अपराध में लगातार इजाफा हुआ है। पुलिस का काम अपराध पर काबू पाना है, लेकिन ये वसूली में लगे हैं। सरकार केंद्र के पैसे भी खर्च नहीं कर पा रही। बाबूलाल मरांडी का आरोप, गुंडों और माफियाओं से घिरी है झारखंड सरकार। भाजपा के सभी सातों मोर्चा की संयुक्त प्रदेश स्तरीय बैठक रविवार को रामगढ़ के राधा गोविंद विश्वविद्यालय परिसर में हुई। बैठक में भाजपा के सभी 7 मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष व पदाधिकारीगण शामिल हुए। बैठक को संबोधित करते हुए भाजपा विधायक दल के नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा गरीबों को दिए जा रहे अनाज को अब भाजपा के हर कार्यकर्ता गांव स्तर पर निगरानी रखेंगे ताकि गरीबों को उनका हक मिल सके। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही हर योजना को लोगों तक पहुंचाने में भाजपा कार्यकर्ताओं को कार्य करना होगा। लातेहार में आपके घर आ रही सरकार, आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत बालूमाथ प्रखंड के रजवार पंचायत भवन में विकास शिविर आयोजन किया गया। विकास शिविर में उपायुक्त अबू इमरान एवं जनप्रतिनिधियों ने दीप प्रज्वलित कर विधिवत कार्य का उद्घाटन किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उपायुक्त ने कहा कि सरकार का प्रयास है कि सभी सुयोग्य लाभुकों को विकास योजनाओं का लाभ मिले। सरकार एवं प्रशासन प्रत्येक पंचायत में जाकर विकास शिविर आयोजित कर रही है ताकि ग्रामीणों को विकास योजनाओं के लाभ के लिए भटकना नहीं पड़े। उपायुक्त ने ग्रामीणों को सरकार के द्वारा संचालित योजनाओं के लाभ के लिए जागरूक होने की अपील की एवं योजनाओं का लाभ लेकर अपने जीवन स्तर को बेहतर करने की बात कही। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा मनाएगा आंदोलन दिवस। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के लोहरदगा जिला समिति की बैठक में जयपाल सिंह मुंडा की जयंती को झारखंड आंदोलनकारी दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया। इसकी जानकारी मोर्चा केंद्रीय उपाध्यक्ष कयूम खान ने दी। उन्होंने बताया कि आगामी 3 जनवरी को समाहरणालय मैदान में जयपाल सिंह मुंडा की जयंती मनाई जाएगी। मोर्चा से जुड़े नेताओं ने कहा है कि जिला समिति की बैठक में केंद्रीय समिति के कार्यकारी अध्यक्ष राजू महतो, वरीय उपाध्यक्ष अश्विनी कुजूर, भुवनेश्वर केवट, कयूम खान भाग लेंगे। बैठक में मुख्यमंत्री से वार्ता के बाद 29 दिसंबर की आहूत झारखंड बंद को वापस लेने सहित विगत कार्यक्रमों की समीक्षा की जाएगी।
मिथिला संस्कृति और संस्कार को अपनाने की जरूरत। झारखंड मिथिला मंच के द्वारा आयोजित 2 दिवसीय कार्यक्रम के दूसरे दिन रविवार को झारखंड मिथिला मंच का वार्षिक कैलेंडर सह पंचांग का लोकार्पण व कवि गोष्ठी का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलन, बाबा विद्यापति की तस्वीर पर पुष्पांजलि एवं गोस्वामी गीत के साथ किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में सांसद संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह उपस्थित थे। बता दें, सांसद संजय सेठ ने मिथिला संस्कृति और मिथिला के संस्कार को सभी वर्गों को अपनाने की बात कही। उन्होंने कहा, मैथिली भाषा भाषी की जो भी समस्या मेरे पास आएगी, मिथिला मंच के साथ मिलकर उसका समाधान करूंगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.